नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र माह के अंतिम और हिंदू नववर्ष का प्रथम प्रदोष व्रत चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि के दिन रखा जाएगा। सोमवार का दिन होने के कारण इसे सोम प्रदोष व्रत के नाम से जाना जाता है। मान्यता है कि सोम प्रदोष व्रत के दिन भगवान शिव की पूजा अर्चना करने से सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि सोम प्रदोष व्रत कब है, 3 या 4 अप्रैल को, पूजा की विधि क्या रहेगी, प्रदोष काल का समय क्या रहेगा और भगवान शिव को अर्पित करना ना भूले बस एक वस्तु। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी व्रत एवं त्योहारों की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सोम प्रदोष व्रत के दिन व्रती को सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। उसके बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करे और व्रत का संकल्प ले। भगवान शिव को बेलपत्र, अक्षत, धूप, दीप, गंगा जल आदि अर्पित करे। पूरा दिन उपवास रखे। सूर्यास्त से कुछ देर पहले दोबारा स्नान करे और सफेद स्वच्छ वस्त्र धारण करे। इसके पश्चात जल या गंगा जल से पूजा स्थल को शुद्ध करे। गाय का गोबर ले उसकी मदद से मंडप का निर्माण करे। पांच अलग अलग रंगों की मदद से मंडप में रंगोली बनाए। की सारी तैयारी करने के पश्चात उत्तर पूर्व दिशा की ओर मुख करके कुशा के आसन पर बैठ जाए। भगवान शिव के मंत्र ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करे और शिव जी को जल अर्पित करे। भगवान शिव की पूजा करे, भगवान शिव को भोग अर्पित करे। प्रदोष व्रत की कथा को पढ़े या सुने। सोम प्रदोष व्रत के दिन भोलेनाथ को घी से अभिषेक करना चाहिए। शाम के समय शिव तांडव स्त्रोत का पाठ करना शुभ फलदायी माना गया है। सोम प्रदोष व्रत 3 अप्रैल 2023 दिन सोमवार को है। सूर्योदय होगा सुबह छह बजकर नौ मिनट पर और सूर्यास्त होगा शाम के छह बजकर चालीस मिनट पर। शिव का वास रहेगा कैलाश पर सुबह छह बजकर चौबीस मिनट तक, उसके बाद नंदी पर रहेगा। प्रदोष काल पूजा का समय रहेगा शाम के छह बजकर चालीस मिनट से आठ बजकर अट्ठावन मिनट तक। कुल अवधि रहेगी दो घंटे अट्ठारह मिनट की। त्रयोदशी तिथि का आरंभ होगा 3 अप्रैल की सुबह छह बजकर चौबीस मिनट पर और समाप्ति होगी 4 अप्रैल की सुबह आठ बजकर पाँच मिनट पर। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।